फूडीज़, मैं हूं सोनल और स्वागत है आपका मेरे चैनल Moodie Foodies में। आज हम बना रहे हैं ईद की स्पेशल रेसिपी sheer khurma. Friend, sheer khurma एक फ़ारसी अल्फाज है, तो शीर का मतलब है जिसमें मिल्क और खुरमा का मतलब है खजूर। तो यानी जब हम दूध को खजूर के साथ पकाते हैं और खूब सारे dry fruits डालते हैं तो हमारा sheer khurma तैयार होता है। और इसकी इम्पोर्टेंस तब बढ़ जाती है जब ईद आती है। तो चलिए बहुत इजी स्टेप्स में हम लोग बनाते हैं sheer khurma की रेसिपी।
मैंने लिया है एक लीटर फुल क्रीम मिल्क और इसको मैंने मीडियम फ्लेम पे गैस पर रख दिया।
मैं ले रही हूँ कुछ dry fruits, इसमें है खजूर, kaju और badam, जिनको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया है चाकू से। और इसके अलावा है अखरोट, किशमिश, पिस्ता और chironji. और अब लिया मैंने ये पैन और इसमें मैंने डाला 2 tbsp देशी ghee और इसको मैंने अच्छे से पैन में फैला लिया। और अब इसमें हम अपने सारे dry fruits को फ्राई करेंगे। फ्राई हमें बिल्कुल low flame पे करना है, जिससे हमारे dry fruits बिल्कुल भी जलने नहीं पाए। अगर थोड़ी सी भी फ्लेम हमने ज़्यादा करी तो dry fruits में थोड़ी सी जलने की महक आ जाएगी। तो ऐसे ही हम सारे dry fruits को धीरे-धीरे एक-एक करके डालते जाएंगे और लगातार चम्मच से चलाते हुए इनको हल्की आंच पे फ्राई कर लेंगे। सारे dry fruits अच्छे से फ्राई हो गए हैं और हल्की हल्की सौंधी सौंधी खुशबू आनी शुरू हो गई है। तो अब इसको एक साइड कर देंगे हम। अब हम दूसरी गैस पे देखते हैं जहां हमने दूध चढ़ा रखा है। दूध में बहुत अच्छे से उबाल आ चुका है। तो अब हम इन dry fruits को उसके अंदर हम डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब मैं ghee वाला पैन दोबारा से ले रही हूँ और इसमें मैंने डाला 2 tbsp ghee. और अब ये ली है मैंने सूजी, ये लगभग 100 ग्राम के करीब है। और इसको भी हम मीडियम आंच पे बहुत हल्के हाथ से फ्राई करेंगे। अगर हम इसको तेज़ी से घुमाएंगे तो ये टूट सकती है, तो इसका हमें ख़ास ख्याल रखना है। मैं ले रही हूँ छोटी वाली हरी इलायची और कुछ धागे केसर के। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 2 tbsp condense milk. आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं और दूध को काफ़ी गाढ़ा होने तक भी लगभग वही थिकनेस आ जाएगी। तो हम अब चम्मच से खूब अच्छे से इसको इसके अंदर मिक्स कर देंगे और लगातार चलाते रहेंगे, जिससे कि कोई भी लम्स नहीं रह जाए। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने सेवई को फ्राई करके रखा है। बहुत हल्के हाथ से इसको इसमें ऐड करना है हमको। और इसको भी हम लगातार चलाते हुए बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे seviyan अच्छे से पक जाए। खजूर का बहुत अच्छा कलर आ गया है। थोड़ा सा और कलर लाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं कुछ केसर के धागे और क्रश की हुई छोटी हरी इलायची। इसको भी हम लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए हम ढक्कन लगा करके इसको 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 5 से 7 मिनट के बाद हम देखते हैं हमारी सेवई लगभग पक चुकी है। तो अब इसमें थोड़ी सी मैं चीनी ऐड कर रही हूँ। वैसे तो खजूर मीठा होता है और कंडेंस मिल्क में भी चीनी थी, तो इसलिए चीनी आप केयरफुल होकर डालें कि आपको कितनी चाहिए। इसको हम 4 से 5 मिनट तक और लगातार चलाते हुए पकाएंगे और लगभग अब हमारी सेवई पक चुकी है।
ये ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। आप इसको गर्म भी सर्व कर सकते हैं। तो मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, ये बिल्कुल फ्री है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी तरफ से आपको ईद मुबारक। हम लोग मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तो बने रहिए Moodie Foodies के साथ।